हाँ जी, नमस्कार, स्वागत और अभिनंदन आप सभी का। आज का जो हमारा बिंदु है वो करंट से संबंधित और एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चर्चा कर रहे हैं राजस्थान में कंजर्वेशन रिजर्व। हेडिंग जैसे कि आपको दिख रहा है कि अब राजस्थान में जो कंजर्वेशन रिजर्व हैं वो टोटल 26 हो गए हैं। कितने हो गए हैं? 26। सफर 20 तक चला था और फिर अचानक से कितने हो गए हैं? 26। क्या क्या महत्वपूर्ण बिंदु है और कौन से ऐसे कंजर्वेशन रिजर्व हैं जो अभी नवीनतम बने हैं और कौन से ऐसे कंजर्वेशन रिजर्व हैं जो किसी ना किसी क्षेत्र के अंदर पहली बार स्थापित हुए हैं। आइए चर्चा करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने तो ये है कि 22 अप्रैल जो अभी आपके 2023 का जो पृथ्वी दिवस मनाया गया था, 22 अप्रैल 2023 को जो पृथ्वी दिवस मनाया गया था, इसी पृथ्वी दिवस के उपलक्ष्य में राजस्थान में तीन नए कंजर्वेशन रिजर्व, कौन कौन से? एक तो आपके सोरसेन कंजर्वेशन रिजर्व 12, एक आपके हमीरगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व भीलवाड़ा और एक आपके खिंचन कंजर्वेशन रिजर्व जोधपुर। ये तीन नए बने हैं। इसीलिए अब राजस्थान में कितने कंजर्वेशन रिजर्व हो गए हैं टोटल? 26। तो याद रखना है, क्वेश्चन यहां से पूछेगा कि निम्न में से वह कंजर्वेशन रिजर्व जो 22 अप्रैल 2023 को पृथ्वी दिवस के उपलक्ष्य में नहीं बना है, तो वो आपको ऑप्शन में दे देगा सोरसेन, हमीरगढ़, खिंचन और गोगेलाव कंजर्वेशन रिजर्व, इस प्रकार से। ठीक है, तो याद रखना है 22 अप्रैल 2023 को राजस्थान में तीन नए कंजर्वेशन रिजर्व बने, बारां, भीलवाड़ा और याद रखिएगा जोधपुर। अब यहां पर विशेष बात देखिए, जोधपुर जो खिंचन है, खिंचन किसके लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखिएगा कुरजा के लिए। तो आपको एग्जाम में उठाकर पूछेगा कि कुरजा से संबंधित राजस्थान का प्रथम कंजर्वेशन रिजर्व है। कंजर्वेशन रिजर्व को हिंदी के अंदर बोलते हैं संरक्षित क्षेत्र स्थापित किया गया, तो याद रखिएगा जोधपुर खिंचन। ठीक है, वो कई बार ऐसे पूछता है ना, जैसे आपको पूछता है कि राजस्थान में भालू कंजर्वेशन रिजर्व कहाँ स्थापित है, तो सुंदा माता कंजर्वेशन रिजर्व है। उस प्रकार से यहां से पूछ लेगा कि कुरजा से संबंधित राजस्थान में कंजर्वेशन रिजर्व कहां पर स्थापित है, तो याद रखिएगा खिंचन कुरजा कंजर्वेशन रिजर्व जोधपुर। ठीक है, तो ये यहां पर तीन बातें। लेकिन एक बार हम संपूर्ण देखेंगे कि राजस्थान में कौन-कौन से 26 कंजर्वेशन रिजर्व हैं। ये तीन इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा याद रखिएगा, स्टार लगा लीजिएगा, आपके एग्जाम में यहां से क्वेश्चन आना ही आना है। 22 अप्रैल 2023 को पृथ्वी दिवस के उपलक्ष्य में राजस्थान में कौन से नए तीन कंजर्वेशन रिजर्व बने, तो सोरसेन बारा, हमीरगढ़ भीलवाड़ा और खिंचन जोधपुर। ये तीनों तो याद हो गए होंगे। आइए एक बार हम संपूर्ण चर्चा करते हैं कि राजस्थान में जो टोटल 26 कंजर्वेशन रिजर्व हैं वो कौन-कौन से हैं। देखिएगा, सबसे पहले नंबर एक, राजस्थान का पहला कंजर्वेशन रिजर्व है आपके बिशलपुर कंजर्वेशन रिजर्व, याद रखिएगा टोंक। ठीक है, एक नंबर ये याद रखना। दूसरा आपको याद रखना है very very important Johar Bir conservation reserve Bikaner, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, इसके बाद में नंबर तीन जो है वो याद रखिएगा सुंदा माता कंजर्वेशन रिजर्व जालोर और सिरोही। एक चीज याद रखिएगा कि हमारे राजस्थान में ये जो कुल 26 कंजर्वेशन रिजर्व हैं, इनमें दो ऐसे कंजर्वेशन रिजर्व हैं जिनका विस्तार दो दो जिलों में है। जैसे देखिए सुंदा माता जो कंजर्वेशन रिजर्व है वो जालोर और सिरोही के अंदर है। अच्छा, ये किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा भालू से संबंधित, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि राजस्थान में भालू कंजर्वेशन रिजर्व कौन सा है, तो याद रखिएगा सुंदा माता, और ये कहां पर विस्तृत है? जालोर और सिरोही। अच्छा, दूसरा ऐसा कौन सा है जो दो जिलों में विस्तृत है? तो याद रखिएगा वो है आपके शाकंभरी कंजर्वेशन रिजर्व, क्योंकि ये सीकर और झुंझुनू दो जिलों में विस्तृत है। ठीक है, इस प्रकार से भी क्वेश्चन आते हैं। तो पहला तो हमने पढ़ा बिशलपुर टोंक में है, दूसरा जोहड़बीड़ बीकानेर में है, तीसरा सुंदा माता कंजर्वेशन रिजर्व है जो आपके जालोर और कहाँ है, सिरोही में। ठीक है, अब नंबर फोर जो है वो याद रखिएगा गुड्डा विश्नोयान कंजर्वेशन रिजर्व कहाँ पर है आपके जोधपुर में। ठीक है, नंबर पांच की यदि हम चर्चा करते हैं तो नंबर पांच है आपके गोगेलाव, नंबर छह है रोटू, और ये दोनों ही नागौर में है। आप एसआई का पेपर उठाकर देखिए, आरएस का पेपर उठाकर देखिए, इन दोनों में से एक तो आपको मिलता ही मिलता है, या तो गोगेलाव कहां पर है या रोटू कहां पर है, और दोनों ही कहां पर है, नागौर में। ठीक है, नंबर सात देखिए जवाई बांध लेपर्ड फर्स्ट और नंबर आठ जवाई बांध लेपर्ड सेकंड, ये कंजर्वेशन रिजर्व कहां पर है? तो याद रखिएगा पाली में, दोनों ही पाली के अंदर दो है, जवाई बांध लेपर्ड, लेपर्ड का मतलब तेंदुआ होता है, जवाई बांध लेपर्ड फर्स्ट और जवाई बांध लेपर्ड सेकंड दोनों ही कहां पर है आपके पाली में। नंबर नौ याद रखिएगा बीड़ कंजर्वेशन रिजर्व किस जिले के अंदर है? झुंझुनू में। मनसा माता कंजर्वेशन रिजर्व कहां पर है? झुंझुनू में। बांसियाल खेतड़ी फर्स्ट कहां पर है? झुंझुनू में। और बांसियाल खेतड़ी सेकंड भी कंजर्वेशन रिजर्व कहां पर है? झुंझुनू में। तो झुंझुनू के अंदर टोटल पांच कंजर्वेशन रिजर्व हैं। देखिए बीड़ है, मनसा है, बांसियाल खेतड़ी फर्स्ट है, बांसियाल खेतड़ी सेकंड है और शाकंभरी का भी विस्तार झुंझुनू में ही है। ठीक है, तो बारह और नंबर तेरह आपके कौन सा हो गया? शाकंभरी कंजर्वेशन रिजर्व। सुंदा माता के बाद में ये राजस्थान का दूसरा ऐसा कंजर्वेशन रिजर्व है जो दो जिलों में विस्तृत है, सीकर और झुंझुनू में, जैसे सुंदा माता कंजर्वेशन रिजर्व जालोर और सिरोही में। ठीक है, नंबर चौदह है आपके सामने, याद रखिएगा उमेदगंज पक्षी विहार कंजर्वेशन रिजर्व कहां पर है? कोटा में।
नंबर पंद्रवा जो बना था वो है आपके शाहबाद कंजर्वेशन रिजर्व कौन सा? बारह, याद रखिएगा। और नंबर सोलह जो था, जो पहले कभी नवीनतम था, अब तो और भी बन गए हैं बहुत सारे, लेकिन ये जरूर याद रखिएगा। नंबर सोलह जो है वो है रणखार कंजर्वेशन रिजर्व, चित्तलवाना तहसील, जालोर जिले में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो सोलह तो ये रहे। अब इनमें से जोहड़बीड़, गुड्डा विष्णुयान, रणखार, सुंदा माता, जमई बांध, लेपटवाड़े, उमेदगंज, शाहबाद, बिशलपुर, गोगला, रोटू, साकंबरी, बांसियाल फर्स्ट, सेकंड, मनसा माता और यहाँ तक की बीड़, ये सारे इंपॉर्टेंट है। कोई भी पेपर उठाकर देखिए, इनमें से आपको क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। अब चर्चा है नवीनतम की, वो कौन कौन से नवीनतम है, क्योंकि रणखार तक ही हम पढ़ रहे थे, यहां तक ही हम याद कर रहे थे, आगे वाले अब एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। आप कोई भी पेपर उठाकर देखेंगे आपको कंजर्वेशन रिजर्व संरक्षित क्षेत्र से रिलेटेड क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। अब नवीनतम कौन से हैं, मतलब सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, इस प्रकार से छब्बीस तक कौन कौन से बने उनके बारे में देखिए, और वो भी क्रम से बताऊंगा आपको, ठीक है। अब देखिएगा सोलह हो गए थे, सत्रह नंबर जो बना था वो है आपके शाहबाद तलहटी कंजर्वेशन रिजर्व बारह, नंबर सत्रह। सोलहवां कौन सा था? देखिए पंद्रहवां था आपके शाहबाद बारह वाला, सोलहवां कौन सा था? रणखार जालोर वाला, सत्रहवां कौन सा बना? शाहबाद तलहटी एक बार फिर बारह। अठारह नंबर जो बना वो है बीड़ घास फूलिया खुर्द भीलवाड़ा, याद रखिएगा। अठारह नंबर राजस्थान में जो कंजर्वेशन रिजर्व बना वो है बीड़ घास फूलिया खुर्द भीलवाड़ा। उन्नीस नंबर जो है वो है आपके वागदड़ा क्रोकोडाइल, वागदड़ा क्रोकोडाइल उदयपुर, याद रखिएगा, ठीक है, क्रोकोडाइल। तो ये आपके उन्नीस नंबर है उदयपुर के अंदर। बीस नंबर है आपके वाडाखेड़ा सिरोही, याद रखिएगा। बीस नंबर कौन सा बना था? वाडाखेड़ा सिरोही। नंबर इक्कीस की मैं चर्चा करूं तो वह है आपके झालाना जयपुर, याद रखिएगा। झालाना, झालाना आप सब जानते हैं, राजस्थान की प्रथम लेपर्ड सफारी यहां पर शुरू हुई थी, झालाना और आमागढ़ में दूसरी। तो यह है आपके झालाना कंजर्वेशन रिजर्व जयपुर, जो कि इक्कीसवां। नंबर बाईसवां जो कंजर्वेशन रिजर्व बना था वो है रामगढ़ कुंजी सुवास बारह, याद रखिएगा, रामगढ़ कुंजी सुवास बारह, ये नंबर बाईस। और नंबर तेईस जो बना है आपके सामने वो है ये खड़मोर कंजर्वेशन रिजर्व, याद रखिएगा, अजमेर। तो तेईस तक तो थे, अब जो बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया गया था उसके बाद में फिर तीन नए और बने, तो तेईस और तीन हो गए छब्बीस। कौन कौन से बने? तो चौबीस नंबर बना है आपके सामने सोरसेन बारह, पच्चीस नंबर जो बना है वो है आपके हमीरगढ़ भीलवाड़ा, और छब्बीस नंबर और सबसे जो नवीनतम है याद रखिएगा खिंचन। इन तीनों का तो विशेष तौर पर याद रखिएगा, कौन कौन से देखिएगा, सोरसेन, हमीरगढ़ और खिंचन, ये तीनों तीनों कंजर्वेशन रिजर्व 22 अप्रैल 2023 को सोरसेन 12, हमीरगढ़ भीलवाड़ा और खिंचन याद रखिएगा जोधपुर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये तीन नवीनतम। अच्छा, इससे पहले वाले भी जरूर याद रखिएगा। तेईस नंबर कौन सा है? खड़मोर। बाईस नंबर कौन सा है? वो और इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, रामगढ़ कुंजी सुवास बारह के अंदर। ठीक है, तो ये है आपके राजस्थान के अंदर अब कुल कंजर्वेशन रिजर्वों की संख्या कितनी हो गई है? 26। डायरेक्ट वन लाइनर ही पूछ ले कि राजस्थान में अब कंजर्वेशन रिजर्व कितने हैं, तो याद रखिएगा 26। और बार बार कह रहा हूं ये इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में पृथ्वी दिवस के उपलक्ष्य में राजस्थान में कितने कंजर्वेशन रिजर्व बने? तीन, सोरसेन, हमीरगढ़ और खिंचन। मतलब राजस्थान का सबसे पहला कंजर्वेशन रिजर्व है बिशलपुर टोंक और राजस्थान का सबसे नवीनतम कंजर्वेशन रिजर्व है, याद रखिएगा, खिंचन फलोदी, जो कि कुर्जा से संबंधित है। ठीक है, ये कुर्जा से संबंधित है, सुंदा माता भालू से संबंधित है, याद रखिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में, लेकिन एक बार फिर कह रहा हूं, कॉपी के अंदर इसी प्रकार से ये नोट्स बना लीजिए, आगामी एग्जामों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। धन्यवाद।